हलो दोस्तों वेलकम टो आटर रेविज आप सब लोगों को आज एक बड़ फिर से मैं सवागत करता हूँ मेरे एक और एक नए वीडियो पर दोस्तों आज आप लोग देख सेकते होगे आज हमारे सामने है 2024 टाटा पंच अडवेंचर रिदिम और यहाँ पे आज हम लोग बत आज हम लोग इस गाड़ी का एक फुल डिटेल रिभी आपको देने वाले तो चलिए शुरू करता आज का यह वीडियो बिना समय बड़ बात कि यहाँ पे डिजाइन की तरफ देखेंगे तो डिजाइन वाइस यहाँ पे ज्याद को चेंज नहीं है और बेल एकन जरूर द देखने को मिल जाएगा सबसे बाट कि Hmro ciudad wegg ठीज करेंगे घंडा अग्रणने हैना इन चाहाँ बडिजंगे तो यहाँ फेंड़ और यह मिल जाता है सात में आपका यहाँ पर पारिकिंग और एरिया यह सब का function आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है and guys this is the overall friend profile of this car friends से आपको कुछ ऐसा एक view देखने को मिलेगा side profile की तरह आप लोग देखेंगे 15-inch का टायर मिलता है with steel wheel यहाँ पे wheel cover यहाँ पे लगा हुआ है front पे आपको display देखने को मिलेगे EBS with EBD के साथ side पे देखेंगे तो थोड़ी बहुत आपको cladding बगड़ा देखने को मिलेगा and यहाँ पे देखेंगे यहाँ आपको mirrors मिलता है mirrors की बात करेंगे तो आपका electrical adjustable mirrors य यहाँ पे देखने को मिल जाता है अगर आप लोग देखेंगे यहाँ पर यहाँ पका door handles मिलता है body color door handles यहाँ पर दिया गए यहाँ पर दोड़ है जो आपका black color में दिया जाता है नीचे देखेंगे तो नीचे आपका fuel lid मिलता है इसको open करके आप लोग इस गारे में तेल सकता है और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपका rear पर wheel arch rear tire की बात करेंगे तो यहाँ पर अगेन आपको upload का tire मिलता है 15 इंच का tire यहाँ पर दिया गया है and tire size की बात करेंगे तो चारों tire पर आपको 185-70 construction tire देखने को मिल जाएगे यहाँ पर भी आपको rear पर steel wheel मिलता साथ और पीछ आपको drum brake दिया गया and also चारों tire पर आपको APS with EBD भी देखने को मिलेगा so guys this is the overall side profile of this side से आपको कुछ ऐसा एक view देखने को मिल जाता है अगर आप लोग बात करेंगे यहाँ पर rear profile के बारे में तो rear से भी देख सेकते हो कि rear से इसको काफी जादा एक simplistic look आपको तो आपका tail lamps मिलता है halogen indicators के साथ and tail lamps भी आपको halogen पर ही देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको Tata का logo यहाँ पर देखेंगे तो आपको camera दिये गए नीचे आपको punch का badging जो आपको chrome finish पर मिलता है और नीचे देखेंगे तो आपको rear bumper halo with reflectors and साथ में यहाँ पर आपको rear parking sensors दे navigate आता है as you can see सबसे उपर देखेंगे तो parcel shelf आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको bench seat दियागा कोई भी 6040 का option आपको देखने को नहीं मिलता है यहाँ पर देखेंगे तो आपका cab मतलब boot lamp मिलता है साथ में आपको shopping hook भी देखने को मिलेगा तो boot lamp आपको as usual Halloween पर देखने को मिलेगा और यहाँ पर देखेंगे तो राइट सेट पर आपको shopping hook देखने को मिल जाता है और इस shopping hook कब 1 kg का सामान यहाँ पर आडाम से डाल सकते हो यहाँ पर देखेंगे तो आपका storage space जो यह आपको decent depth का space मिलेगा आपका 2 medium size suit के यहाँ पर आडाम से fit हो ज कलवा आपको और कोई problem यहाँ पर नहीं आने वाला है so guys this is a boot को फंड बूट में आपको सब कुस दिखा दिया अभी हम लोग करेंगे इस गारी के tailgate को बंद एड जाएंगे इस कार के interior पर सबसे पहले अगर आप लोग दर्वाजे की दरब देखेंगे तो दर्वाज आपक यहाँ पर देखने को मिलेगा यहाँ पर देखने को मिलता है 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 यहाँ पर देखने को मिल डिंगा गाइस सीट्स की बात करेंगे तो सीट्स आपका फैब्रिक अपॉल शूमिलता है ब्लैक कलर में इसका सीट्थ देगा यहां पर जो टेक्स्टर मिलता है, टेक्स्टर मुझे थोड़ा सा इन परसनली पसंद आ है, विकाज ये थोड़ा सा यूनिक डिजाइन का टेक्स्टर यहाँ पर देखने को मिल जाता है यह पहले भी आता था, यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको headrest मिलता है adjustable headrest यहाँ पर दिये गए, जिसे आप अपने comfort की साब से adjust कर सेकते हो and sitting जो comfort है, comfort is good मुझे यहाँ पर कोई भी complete नहीं है अब ही हम लोग चाहिएंगे इस गाड़ी के अंदर, so let's go so हम लोग आगे इस गाड़ी के अंदर, सबसे बहल अगर आप लोग steering wheel की तरब देखेंगे तो steering wheel आपका normal सा black color steering wheel यहाँ पर दियागा, with steering mounted controls लेकिन controls जो है, वो आपको सिर्फ एक ही जगा पर देखने को मिलता है, जो आप लोग देख सकते हो, media controls आपको only left side बाके right side पर कुछ भी देखने को नहीं मिलता है, वाइबर का control आपको left side पर headlight का पूरा control आपको right side पर देखने को मिलेगा यहाँ पर आपका पूरा instrument cluster देखने को मिलता है, जो आपका digital में दिया गया, तो digital speed दिखाएगा, साथ में आपका फ्योल गॉज, टेंपर्टर इंडिकेशन, साथ में आपका ओडोमीटर, ट्रिपमीटर, डिजिल टाइम दिखाएगा, ड्राइब मोड दिखाता है, यहाँ पे आपको तीन ड्राइब मोड आता है, स्पोर्ट, सिटी, एंड इको ड्राइब मोड, यह तीनों ड्राइब मोड यह आप आपको देखने को मिल जाएगा और साथ में अगर आप लोग बात करेंगे दूसरा options के बारे में तो टाकुमेटर और जो आपका आपको देखने को मिल जाता है बाकि सिस्टम की तरब देखेंगे तो सिस्टम आपको 7 इंच का सिस्टम आपको पहले भी आता था तो यहां पर एक चीज जो मैंने नोटिस किया वह है इसका जो स्मूधनेस आपको पहले से थोड़ा सा बेटर हुआ मतलब यहां पर देख सकते होगी है यहां पर थोड़ा सा लागिनेस कम हो गया बाकि यहां पर कोई वाईलिस शिस्टम नहीं मिलता है आपको वायड पर देखने को मिलेगा तो इस सिस्टम के बार में ज्यादा कुछ बताने की जरुदवरत नहीं है आप अल्रेटी सिस्टम को जानते हो अगर आपने पंच ओन किया है तो एंड साथ में यहाँ पे थोड़ा से नीचे देखेंगे तो आपका डूएस इवेंट्स अलग विद हैसल लेट जो आपको मिडिल पर मिलता है यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको एसी का पूरा का मैनौल ट्रेक मिलता है यहाँ पे देखेंगे तो storage space बकशाएद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा लेकिन कोई आपको आमरेस्ट इस गारी पर देखने को नेहीं मिलता ग्लब बॉक्स की तरब देखेंगे, तो ग्लब बॉक्स का जो स्पेस है, ये भी काफी अच्छा कासा स्पेस के साथ इसका पूरा ग्लब बॉक्स देखने को मिलता है, आप अपना जेड़ो डॉकुमेंट्स आडाम से बैटा की ले जा सकते हो, without any problem, उपर में देखेंगे तो कोई भी आपको और जादा कुछ देखने को यहाँ पर नहीं मिलता हो, तो आप लोग expect भी मत करना, because यह mid variant का रही है, यहाँ पर देखेंगे तो आपको reading lamp, which is in halogen, hand साथ में आपको और जाधा कुछ देखने को यहाँ पर नहीं मिलेगा, तो गाइस, यही दा front interior of the Tata Punch Adventure Rhythm, now let's go to the back seats and see, back passengers के लिए कितना साथ space, क्या comfort and features वहाँ पर offer किया जाता है, let's go, so guys, अभी हम लोग जाएंगे इस car के rear seats पर, rear seats पर जाने से पहला, अगर आप लोग rear door की तरफ देखेंगे, तो rear door आप लोग देख सेखते हो, कि dual turn color में इसका rear door मिलता है, यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको seats, black color में इसका seat मिलता है, आपका fabric पोल्च के साथ, लेकिन जो downside है, इस seats पर कोई भी आपको adjustable address देखने को नहीं मिलेगा, आपका fixed address यहाँ पर दिया गए, तो अभी फिलाल हम लोग seat पर बैट के देखते है, कितना साथ नीरूम हम मिलता है, तो driver जो seat ह यह मेरे height के साथ से adjusted है, मुझे यहाँ पर कोई भी problem नहीं होड़ा है, यह थोड़ा सा हूचा गाड़ी है, थोड़ा सा मुझी नीरूम space यहाँ पर मिल गया है, यहाँ पर थाई support की बात कर थाई support भी यहाँ पर अच्छा का से देखने को मिल जाता है, यहाँ पर बीच में यहाँ पर रियर पर कोई भी reading lamp का function आपको देखने को नहीं मिलता, जो मुझे थोड़ा सा disappointed लगा, वो जो reading lamp सामने दियागा, वो उतना ज़दा bright नहीं है, तो at least यहाँ पर आपको middle पर एक reading lamp का feature देना चाहिए था, headroom की बात करेंगे, तो headroom देख सकते हूँ कि भाई, मु कुछ ऐसा करके रखना पड़ेगा, which is a little bit uncomfortable for me, and seats की बात करेंगे, तो seats पर अगर मेरे जासा बन्दा हो, तो भी भाई, तीन जन आरम से यहाँ पर बैठ सकते हैं, उतना दा problem नहीं आएगा, लेकिन मेरे सा थोड़ा सा मोटा कोई person बैठेगा, तो भाई, मैं दो जनन का बै आटा, पंच, अडवेंचर, रिदिम, अब यहाँ पर अगर आप लोग on road की बात करेंगे, तो यह कारी अगर आप लोग कोलकाता से देखेंगे, तो आपका सारे 8 लग के आसपास की यह कारी का प्राइस बढ़ जाएगा, तो उस हिसाब से अगर आप लोग देखेंगे, त दोस्तों के साथ इन WhatsApp, Facebook, Instagram and Twitter, कमेंट्स में आपके मन में जो जो सवाल आड़ो about this कार, वो हमें कमेंट्स में बेज ही जग पूजिया, अब हम आप लोग के सवाल का जवाब जलते दने की कोशिश करेंगे, और अगर आप लोग चैनल फर्स टाइम आड़ो, सब्स्राइब क